हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं use the correct form of the verb given in the brackets. MCQs की फॉर्म में करेंगे और प्रैक्टिस के लिए हमने लिया है board of school education Haryana Bhiwani ने क्लास 10th subject English का पेपर मार्च 2018 में जो लिया था उसके सेट ए, बी, सी और डी से हमने एग्जाम्पल्स लिए हैं। ये सेंटेंसेस, ये फिल इन द ब्लैंक्स हम अपनी प्रीवियस वीडियोस में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अब डिफरेंस क्या है कि इस बार एक तो हम पीडीएफ फॉर्म में स्टूडेंट्स ने डिमांड की थी कि ग्रामर की प्रैक्टिस वीडियोस पीडीएफ फॉर्म में बनाएं ताकि जो स्क्रीन के ऊपर हैं, फिल इन द ब्लैंक्स हैं, सेंटेंसेस हैं, वो सारे के सारे क्लियर दिखाई दें। और दूसरा, हम ये जो प्रैक्टिस वीडियो है correct form of the verb की, इसको MCQs की फॉर्म में डिस्कस कर रहे हैं। बिल्कुल हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस दिया गया था माई सर्वेंट ब्लैंक, ब्रैकेट में वर्ब की फॉर्म दी गई है लीव मी 2 वीक्स अगो। अब देखिए यहां पर कीवर्ड आप जो नोट करेंगे वो है एगो। कुछ और कीवर्ड्स हैं उनका भी आप ध्यान रख सकते हैं। Past, last, back, day, before, yesterday, in 1980। In 1980 कोई ऐसा पर्टिकुलर ईयर नहीं है, इन 1995, इन 1997 कोई भी ईयर हो सकता है। कहने का मतलब ईयर से पहले अगर इन लगा हो और अगो। दोबारा आप सुन लीजिए, past, last, back, day, before, yesterday और ईयर से पहले इन लगा हो और अगो। तो इनमें से कोई भी अगर आपको वर्ड मिलता है सेंटेंस के अंदर तो समझ जाएं कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है और वर्ब की सेकंड फॉर्म आपको यहां यूज करनी है। वर्ब की जो फॉर्म ब्रैकेट के अंदर दी गई है, जो वर्ब ब्रैकेट के अंदर दी गई है वो है लीव। लीव की सेकंड फॉर्म लेफ्ट होती है। चॉइसेस हम देख लेते हैं, A left, B is leaving, C has left और डी नन। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए लेफ्ट।
नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं, bad students never blank, verb की फॉर्म ब्रैकेट में दी गई है वर्क हार्ड। चॉइसेस दी गई हैं A working, B work, C both A and B, D none. आपका करेक्ट आंसर होगा बी वर्क। कैसे हुआ देखिए, यहां पर जो नेवर है वो हैबिचुअल एक्शन को शो कर रहा है। हैबिचुअल एक्शन जब शो किया जाता है, आपकी कोई हैबिट जो होती है, तो हैबिचुअल एक्शन को शो करने के लिए आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं। और बैड स्टूडेंट्स क्योंकि प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए वर्क का वर्क आप ब्लैंक के अंदर फिल कर देंगे। नेक्स्ट सेंटेंस दिया गया है, he thanked me for what I blank, और वर्ब की फॉर्म ब्रैकेट में दी गई है do. Choices देखिए, A do, B had done, C was doing और डी है नन। तो आपका करेक्ट आंसर होगा बी हैड डन। ये कैसे आया देखिए, he thanked me, thanked past indefinite tense यहां पर यूज किया गया है। उसने मुझे पास्ट में thanks बोला था, इसलिए ही थैंक्ड। और किस चीज के लिए बोला? जो काम मैंने उसके thanks बोलने से पहले मैं कर चुका था, जो काम मैं उसके thanks बोलने से पहले कर चुका था, कर चुका था, चुका था, यानी कि past perfect tense. Past perfect tense के अंदर हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज की जाती है। तो यहां do verb की फॉर्म दी गई थी, हैड आपने लगाया, do did done, done जो है डू की थर्ड फॉर्म है, इसलिए हमने यहां पर हैड डन का यूज किया है। ये आप नोट डाउन अपनी नोटबुक्स में करते रहें, प्रैक्टिस और रिवाइज आप करते रहेंगे। जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज्यादा आप रिवाइज करेंगे, उतना ज्यादा आपको मजा आता जाएगा, आप समझते जाएंगे। और ये जो टॉपिक्स हैं ग्रामर के, ये बिल्कुल आपको इतने इजी लगने लगेंगे कि आपको मजा आएगा जब भी आप अपने channel just fun with English with ASHOK KUMAR and SUJATA को विजिट करेंगे और ग्रामर सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो एक एक कंसेप्ट आपका क्लियर होता चला जाएगा। हम नेक्स्ट सेंटेंस को डिस्कस करते हैं। फोर्थ सेंटेंस है, I blank study for 3 hours. 4 आ गया है, ध्यान रखना, सिंस और 4, when the lights went off, और वेंट ऑफ आया है यानी कि फिर से यहां पर वेंट पास्ट टेंस की बात की गई है।
और वर्ब की फॉर्म स्टडी यूज की गई है। फोर यहां आया है पास्ट टेंस में, यानी कि हमें फोर जब आया है तो पास्ट टेंस में हमें past perfect continuous tense use करना है। स्टडी का आप बनाएंगे had plus been plus studying, had been studying. Choices हम देखते हैं, A had studied, B had been studying, C both, D none. तो आपका करेक्ट आंसर होगा हैड बीन स्टडिंग। समझ गए क्यों आया है? क्योंकि हमें ये देखिए वेंट ऑफ जब हमने देखा तो हमें पता लग गया कि ये तो पास्ट टेंस की बात की गई है, पास्ट टेंस की बात की गई है, तो ब्लैंक के अंदर जो हमें वर्ब की फॉर्म फिल करनी थी वहां हमने देखा कि स्टडी के बाद फोर का यूज किया गया है। सिंस और फोर आता है तो इसका मतलब परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है, और पास्ट टेंस की बात की गई थी तो इसका मतलब हमें past perfect continuous tense use करना है। इस लिहाज से हमने स्टडी को हैड बीन स्टडिंग बनाकर ब्लैंक के अंदर फिल कर दिया। नेक्स्ट बात करते हैं sentence number 5, I shall not go to his house unless he blank invite me. अब यहां पर देखिए ही चॉइसेस हैं, A invited, B inviting, C invites, D none. तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी इनवाइट्स। आया कैसे है देखिए, कंजंक्शंस आपने सुने होंगे। कंजंक्शंस में if, when, till, until, unless, as, as soon as. दोबारा सुनिए, if, when, till, until, unless, as, as soon as. या तो ये लॉजिक आप लगा लीजिए, नहीं तो अनलेस और अदरवाइज कंडीशन इंपोज की गई है, इस तरीके से आप समझिए। तो यहां जो ये कंजंक्शंस यूज की जाती हैं इनमें आपको क्या ध्यान रखना है कि सेंटेंस का जो आप कहें अनलेस से पहले वाला भाग है उसमें देखिए शैल और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज की गई है, यानी कि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस यूज किया गया है। तो अनलेस के बाद वाला जो ब्लैंक होगा उसमें आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज कर देंगे, कुछ नहीं आपने सोचना है। दोनों के दोनों में आप विल या शैल फिल नहीं करेंगे। फर्स्ट अनलेस से पहले वाले भाग में विल शैल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया गया है। यहां पर जैसे शैल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया गया है, शैल not go आया है, नेगेटिव सेंटेंस भी यहां पर यूज किया गया है। तो आप जो अनलेस के बाद ही है उसके साथ में जो ब्लैंक है वहां पर आप इनवाइट जो है उसकी वर्ब की फॉर्म फिल करेंगे और ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए इनवाइट के साथ में आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आपको एस लगाना पड़ेगा। इनवाइट का बन गया इनवाइट्स और आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा C invites. I shall not go to his house unless he invites me. Next sentence discuss करते हैं। The police blank catch the thief last night. अब देखिए लास्ट वही एगो वाला rule, past, last, back, day before, yesterday, in, year से पहले इन और ago. Past, last, back, day before, yesterday, in 1980, ago. इस तरीके से आप समझ सकते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यहां यूज करना है। वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म कैच दी गई है, कैच की सेकंड फॉर्म कॉट होती है, तो आप यहां चॉइसेस में देख लीजिए, A caught, B is catching, C catches और डी नन। तो आपका करेक्ट आंसर होगा A caught. The police caught the thief last night. ये इस तरीके से आप यूज करेंगे, अच्छे से समझ पा रहे होंगे। और देखिए अब नेक्स्ट सेंटेंस नंबर 7 पे हम चलते हैं। What blank make the moon go round the earth. Universal truth बात की गई है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे और कुछ हो ही नहीं सकता, 100%। ब्रैकेट में जो वर्ब की फॉर्म दी गई है ऐसे कैसे आपको उठाकर रखनी है, कुछ भी नहीं सोचना। यूनिवर्सल ट्रूथ जब आ गया है, चॉइसेस दी गई हैं, A is making, B made, C makes और D none. What makes the moon, moon के रेफरेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट कंसीडर करते हुए मेक्स से हमने मेक्स यहां बनाया है, जरूर ये इस चीज का तो आप ध्यान रखेंगे, बट यहां पर आप जो है ए चॉइस जो आपकी होगी वो थी is making, B made, C makes, D none, ये आपकी चॉइसेस दी गई थी। तो आप ब्रैकेट में क्या फिल करेंगे, what makes the moon go round the earth. तो यहां सी चॉइस है वो आपकी करेक्ट होगी, what makes the moon go round the earth. क्यों लगाया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ हमने एस क्यों लगाया, क्योंकि मून के रेफरेंस में हमने इसको यूज किया है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट मून को हमने कंसीडर किया, इसलिए मेक के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस हमने यहां पर लगाया है। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्यों यूज की गई, क्योंकि ये यूनिवर्सल ट्रूथ है, यूनिवर्सल ट्रूथ लाइक सेंटेंस है। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की। देखिए लुक और साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन है, she blank tremble with fear. Choices दी गई हैं, A is trembling, B tremble, C both, D none. आप सोचकर बताइए क्या आएगा। लुक प्रीवियस वीडियोस में भी हमने आपको बतलाया है, देखिए लुक, हश, हार्क और इनके बाद साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन और एक आप कहें do not, don't. Look, hush, hark, इन तीनों के बाद साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन हो और एक होता है do not या डोंट। ये जब सेंटेंस के बिगिनिंग में आए हैं या सेंटेंस की स्टार्टिंग में आए हैं, या आप कहें जैसे यहां आप देख रहे हैं इस सेंटेंस में look sign of exclamation, she blank tremble with fear, इसका मतलब हमने कहा देखो, देखो, अभी देखो, इसका मतलब जो एक्टिविटी है वो अभी कंटिन्यूटी में है, कंटिन्यूटी के अंदर है, तो हम यहां पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज करेंगे। ट्रेम्बल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी गई है यहां ब्रैकेट के अंदर, तो आप करेंगे is trembling. Look she is, she singular subject है, is M R में से इज का यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब का, और ट्रेम्बल के साथ में आईएनजी हम लगा देंगे। Look she is trembling. Choices की अगर बात की जाए, A is trembling, B trembles, C both, D none, तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? A is trembling. Sentence number 9, this is February, then the next month blank. Verb की फॉर्म दी गई है बी मार्च। नेक्स्ट और फॉलोइंग अगर आ जाता है, सिंपल फ्यूचर या फ्यूचर इंडेफिनिट की बात की जाती है, सिंपल सा वही बात है, उसी तरीके से फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस आपको यहां यूज करना है। वर्ब की फॉर्म बी है और इससे पहले आप विल का यूज कर देंगे, तो आपका करेक्ट आंसर होगा will be. This is February, then the next month will be March. Choices दी गई थी A will be, B would, C am, D is, तो आपका करेक्ट आंसर होगा A will be. This is February, then the next month will be March. Next sentence हम लेते हैं 10 number, I blank save fifty hundred rupees last month. Last आ गया, देखिए कितने मजे की बात है। Past, last, back, day, before, yesterday और ईयर से पहले इन और अगो, ये आया है तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज करना है। वर्ब की सेकंड फॉर्म आपको यूज करनी है। यहां ब्रैकेट के अंदर वर्ब की फॉर्म दी गई है सेव, तो सेकंड फॉर्म हो जाएगी सेव्ड। चॉइसेस अब आप यहां पर देख सकते हैं। चॉइसेस देखिए क्या क्या दी गई हैं। A save, B is saving, C saved, D was saving. Correct आपका आंसर होगा सी सेव्ड।
Number 11, he blank want to buy a scooter. अब देखिए ये जो सेंटेंस है बिल्कुल सिंपल सा सेंटेंस है, इसको देखने से कहीं हमें पता नहीं चलता कि ये पास्ट टेंस है फ्यूचर टेंस है, तो ऐसे सेंटेंसेस को हम प्रेजेंट टेंस में ही मान के चलते हैं। ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, वांट वर्ब की, अ, फर्स्ट फॉर्म यहां पर दी गई है, ऐसे कैसे हम यहां पर फिल करेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस यहां बनाकर हम यूज करेंगे। वांट के साथ में हमें एस का यूज करना है क्योंकि ही सिंगुलर सब्जेक्ट है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमें यहां पर यूज करनी है और उसके साथ में एस लगाना है क्योंकि ही सिंगुलर सब्जेक्ट है। चॉइसेस देख लेते हैं, A want, B wants, C wanted, D none. तो आपका करेक्ट आंसर होगा बी वांट्स। अब देखिए नंबर 12 और लास्ट सेंटेंस है इस वीडियो के लिए, प्रैक्टिस वीडियो के लिए। देखिए, I did not see that the teacher blank stand behind me. I didn't see that the teacher blank, verb की फॉर्म स्टैंड दी गई है, बिहाइंड मी। चॉइसेस की अगर बात करें तो आता है A was standing, B stands, C stood, D none. तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा वॉज स्टैंडिंग। देखिए I didn't see, मैंने नहीं देखा, I didn't see. In choices की अगर बात करें, डिडंट सी पास्ट टेंस की यहां बात की गई है, तो यहां बी चॉइस पे स्टैंड्स दिया गया है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि स्टैंड्स जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को शो कर रहा है। डी पे नन, डी चॉइस जो है वहां पर नन आपको दर्शाया गया है, और क्योंकि सेंटेंस के दैट से पहले आप कहें सेंटेंस के अंदर एक जो वर्ब की फॉर्म है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस को शो करती हुई नेगेटिव सेंटेंस भी है, वो यहां पर दर्शाई गई है। फॉर एग्जांपल जैसे आपने यहां पर कहा did not सी, जैसे आप अगर सिंपल सेंटेंस होता तो ये सौ एस ए डब्ल्यू सौ वो होता, लेकिन यहां पर नेगेटिव सेंटेंस है तो did not see past indefinite tense को ये शो कर रहा है, तो नेक्स्ट जो आपका ब्लैंक होगा वहां पर आपका स्टूड वर्ब की जो सेकंड फॉर्म है यहां पर सुटेबल नहीं रहती, उसको यूज नहीं किया जा सकता था, सही नहीं रहता। तो हमने एक सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस का एक पार्ट के अंदर हमने पास्ट इंडेफिनिट जो टेंस है वो यूज किया गया है, और नेक्स्ट पार्ट में हमने that the teacher के बाद ब्लैंक है, वर्ब की फॉर्म स्टैंड दी गई है, उस पार्ट में हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को यूज करेंगे।
सेंटेंस को मीनिंगफुल बनाने के लिए। दैट से पहले डिडंट सी यानी कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज किया गया है और दैट के बाद जो वर्ब की फॉर्म आप यहाँ यूज करेंगे ब्लैंक में वो पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस को हम यूज करेंगे। टीचर जो है सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए वॉज वर में से हमने वॉज को हम यूज करेंगे और कॉन्टिन्यूस टेंस बनाने के लिए स्टैंड के साथ में हम आईएनजी लगा देंगे, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ए वॉज स्टैंडिंग। स्टूडेंट्स, ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं और उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। इसी तरीके से प्रैक्टिस वीडियोस के लिए चैनल पर बने रहें। लगातार आपको आपके अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस वीडियोस मिलती रहेंगी, MCQs की फॉर्म में भी मिलती रहेंगी और आपके एग्जाम्स के लिए best of luck. Thanks, have a nice day.